कि नवश्कार मैं जीशान जावेद आप देख रहें न्यूज नेटवर्ग टुडए वीवा शहर की फ्रेश लूप ब्यूटी एकडमी में एक सेमिनार ब्यूटी पारलर को लेके ब्यूटी पारलर का एक सेमिनार फ्रेश लूप ब्यूटी एकडमी में संपन हुआ ब्यूटी की दुनिया का नया नाम एस्टू ओटू मशीन रिवा संभाग में पहली बार लांच की गई वीवा शहर की तमाम ब्यूटी शेन ने इस मौके पर पहुँचकर अत्यादूनिक तकनिक से अपने को परिचे कराया हमने भोपाल से आए राके स्पार्टला से बात नमस्कार आप देख रहे हैं नीजमेट टूड़े मैं जावेदन साभी मैं मौदूद हूँ फ्रेश लूप ब्यूटी एकडमी में यहां आज रिवा में पहली बार एक नई फेशियल मशी में लांच हो रही है मशीन को लांच करने वाले हमारे साथ हैं इनसे मैं बात करूंगा पहले अपने दर्शकों को बता दूए यह लड़की का मशीन लगा दी गई है इसके पहले कैसा चहरा था ना आपको आपके स्केंग पर पहले तो वह दिखा रहा हूं उसको देखिए उसके बाद जब मैं इसको हटाएंगा, मास्कों तो कैसा दिखेगा, फिल्हाल बात करते हैं, मशीन कैसे काम करती है, पर अपना माम बताईए, पता ही मशीन कैसे काम करती है, मेरा नाम है राकेश बाटला, मैं व्यूटी सिक्रेट भोपाल से हूँ, और आज हमने यहां पर H2 की ओटू मशीन को लांच किया है, बेसिकली यह चार काम करती है, सबसे पहले सकीन के, हड्रेशन के लेवल को, मौश्राइजर के लेवल को बराती है, तक लिए क्लीन करती है, और सबसे बड़ी बात यह हीलिंग और पेयर भी करती है, यानि अगर स्कीन में कोई प्रावलम ह क्या यह माना जाए कि एक्ने के लिए काफी काम आएगी यह आपने उसके अलावा पिग्मेटेशन बस्की स्कीन अनिवन टॉन और इसके अलावा एजिन की जो प्राब्लम है यह सब में उप्य होगी है यह मश्यूं किस तरीके से काम करती ज़रा संचेट में में दर्शकों को करिए इस में बेसिकली साथ पार्ट है सबसे पहले यह स्क्रबर है जो स्किन को एक्स्पोलियेट करेगा जेल पैमिकेशन के लिए अल्ट्रा साउंड है उसके बाद अब्रेजर है जो वैक्यम सक्षन की तरह काम करता है स्प्रेय है रेडियो फ्रिक्वेंसी है इसमें और क इसके जो आगे यह बॉटल देख रहे हैं इसमें यह कॉंसर्टेट्स यूज होते हैं जो हमारे स्किन के मोश्चर लेवल को बढ़ाते हैं और यह पूरे जो जितने भी नौप से सारे स्टेप्स वाटर इंटेक वैले है इसलिए इसको हैड्रा फेश्यल बहुत है हाइड् क्या होगा देखिए पैंडमिक टाइम के बाद करोना काल के बाद सबसे इंपोर्टन के चीज होगी है वह हाईजीन तो इस मशीन के जरीए अगर हम फेशल करते तो वह बिलकुल हाईजीनिक होता है मैंने बहुत कम होता है नंबर वन नंबर दो यह फेशल की दुनिया में उसके वर्ड में अडवांस टेक्नोलोजी है सेवन सारे टूल सारे स्ट एक मशीन के जरीए हो रहे हैं और नर्मली फेशल हमने सारे एक फेशल हरे पर नहीं दे सकते यह मशीन हरे एक स्किन टाइप हरे एक फेशल की प्रॉब्लम के लिए उपयोगी होता है आपने बाद की मशीन में लाइट कल की कलर की मा लाइट देख रहा हूं जब इसके बारे में बताईए यह इसके बड़ा महत्व हैं स्किन के लिए जब हम रेड लाइपि करते को वह बाद को एक चाहिए और ब्लू लाइफाशन के लिए ब्लू एच्छा है और जो ग्रीन लाइट है उसमे वो एंटी रिंकल का काम करता है और इसके लावा इन कलर जो लाइट से इनके कॉमिनेशन भी यूज होते हैं आप किसी को वाइट में चाहिए और ऐली स्किन भी है तो हम इसमें रेड और ब्लू को मिक्स कर देते हैं तो यह सारे इसमें ऑप्शन रहते हैं इस मशीन में टाइ देख रहा हूं मैंने इस से पहले नहीं सुना कि यहाँ पर कोई इस तरह से हईड़ा फेशल कर रहा है इस संभाद में या इस खेतर में यह तहली मशीन है मेरी नौशा जो आपको देख रहे हैं इस समय स्क्रीन पर उनको क्या कहना चाहेंगे बहुत अच्छा है आप चाहरे संक्रमर के बाद यह फेशियल यहाँ पर डेमो दिया गया रीवा शहर में पहली बार अब मैं आप से कहूंगा जरह इसको हटाईए और चेहरे दिखाईए क्या बदला वाया जैसा कि आप इस क्रीन पर देखता रहेंगे आप इस लड़की का चेहरा हमने जब यह ब बदला वाया चेहर के फेशियल पर साब तरते माना जा सकता है रीवा में यह पहली अपने आप में जो मशीन आज लांच की गई अध्याधुनिक मशीन थी अब हमें देखना रीवा शहर के लोग इसका किस इत्माल किस तरीके से करते हैं ताज़तारीन खबरों के लिए News Network Today से जुड़े रहिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाईए और देखते रहिए News Network Today